Welcome everyone. आज की वीडियो में Pharma स्टूडेंट्स को internships के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो, साथ ही मैं आप लोगों को बारह इंपॉर्टेंट जो internships चल रही है उनके बारे में मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल समझाने वाला हूं, जहां पर D pharma, B pharma and even M pharma के स्टूडेंट्स एलिजिबल बनने वाले हो। यहां पर आप लोगों को स्टाइपेंड भी प्रोवाइड की जाएगी। अब इन चीजों में आप लोगों को अप्लाई कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या बनने वाले हैं और भी बहुत सारी चीजों के बारे में डिटेल्स हम समझने वाले हैं। अगर आप लोग इस चैनल के ऊपर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर फर्दर मोर अपडेट्स। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को टोटल दस इंपॉर्टेंट अप्लाई लिंक्स मिलने वाले, तो ऐसे आप लोगों को टोटल दस लिंक यहाँ पर मिलने वाली है। तो डिस्क्रिप्शन को आप लोग जैसे ही ओपन करोगे आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट Pharma रिलेटेड जितनी भी जॉब वैकेंसीज आई थी, सिप्ला से लेकर के ड्रग इंस्पेक्टर पांच से दस के करीब जो गवर्नमेंट की वैकेंसी थी, फाइजर हो गया, फार्मास्यूटिकल्स हो गया, सन Pharma हो गया, ऐसी बहुत सारी आप लोगों को यहाँ पर पोस्टिंग्स दी जाएगी। तो प्लीज उन चीजों को जरूर चेक करना, वहां से भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। मेडिकल कोडिंग के रिलेटेड चीजें सीखना है और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट डोमेन से रिलेटेड आप लोगों को यहाँ पर वैकेंसीज प्रोवाइड कर जाएगी। प्लीज उन सारी की सारी चीजों को आप लोग जरूर चेक करना। उसके बाद अंडर अप्लाई लिंक आप लोगों को दस इंपॉर्टेंट अप्लाई लिंक्स मिलने वाली। गॉट the point, कहां पर चीजें अवेलेबल की जाएगी। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आप लोगों को समझा देता हूं, इन सभी की सभी पोस्टिंग्स में आप लोगों को सामने से एक भी पैसा प्रोवाइड नहीं करना है, जबकि यहां पर स्टाइपेंड्स रख दिए गए हैं जो आप लोगों के परफॉर्मेंस के बेस के ऊपर से आप लोगों को प्रोवाइड की जाएंगे। अगला इंपॉर्टेंट अपडेट, यहां पर आप लोगों को बहुत सारी फार्मेसीज के अंदर भी जाकर के internship करने के लिए मिलेगा, साथ ही में बहुत सारी इंडस्ट्रीज के अंदर भी जाकर के अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली। According to your qualifications, according to your certifications, आपका रेज्यूमे किस तरीके से बनाया गया है। अब रेज्यूमे अगर बनाना है फॉर ओनली Pharma स्टूडेंट्स तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, अपना वैसा रेज्यूमे बनाओगे तो सिलेक्ट होने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ने वाले। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्लियर हो गया क्या चीजें बनने वाली है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तरफ हम बढ़ते हैं। सबसे पहला जो internship, और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म बनने वाला है। यहां पर आने के बाद आप लोगों को Pharma रिलेटेड जो भी जॉब्स, internship, सारी की सारी जानकारी आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो यहाँ पर काफी सारी आप लोगों को अप्रेंटिसशिप्स दी जाएगी, internship दी जाएगी, जिन चीजों के आप अंदर आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर करंट टाइम पर जॉब टाइप के अंदर आप देख सकते हो freshers, full time government jobs भी अवेलेबल है, internship भी अवेलेबल है। यहाँ पर आप कंपनीज के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हो, काफी सारी कंपनीज मिल जाएगी जिनके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हो, और भी बहुत सारी आप लोगों को यहाँ पर डिटेल्स प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो आपको जिस भी internship, अप्रेंटिसशिप आप कह लो, जिस भी चीजों के अंदर आप लोग अप्लाई करना है, सिंपली अप्लाई now वाले टैब के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, जिसके बाद आप लोगों को इस डोमेन रिलेटेड कंप्लीट चीजें यहाँ पर अवेलेबल की जाएगी। जैसे मैंने आप लोगों को समझा दिया है, ऊपर आप लोगों को अपना रेज्यूमे डालना पड़ेगा, एक से दो पेज के अंदर रखिए। डिटेल्स के लिए नीचे वीडियो में लिंक कर दूंगा। फिर बाकी सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स यहां पर आप लोगों को मेंशन करके सबमिट वाले टैब के ऊपर क्लिक करना, सिंपल एज that.
फिर अकॉर्डिंग टू your resume, आपके रिज्यूमे किस किस तरीके के स्किल्स मेंशन है उसके अकॉर्डिंग जाकर के आप लोगों को एक मेल रिसीव होने वाला, और ये रिप्लाई आप लोगों को within three to four days के अंदर ही प्रोवाइड किया जाता है। ज्यादा लंबा ये आपको वेटिंग प्रोवाइड नहीं करते। डिटेल्स क्लियर होगी क्या चीजें बनने वाली है। तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू your location, किस तरीके के आपको internships रिक्वायर्ड है, बहुत सारी चीजें यहाँ पर अवेलेबल की जाएगी। तो प्लीज उन चीजों को आप लोग जरूर चेक करना। नीचे जब आप स्क्रॉल करोगे यहाँ पर देखो jobs for nurse, job for lab technician, यहाँ पर आप लोग फार्मासिस्ट, सपोर्ट स्टाफ हो गया, पैरामेडिकल स्टाफ हो गया, डॉक्टर्स के लिए हेल्थ केयर, बहुत सारी चीजें यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो इस प्लेटफॉर्म को अच्छी तरह से सेव करके रख लीजिए, काफी ज्यादा हेल्प आप लोगों को यहाँ से प्रोवाइड की जाएगी। अगला जो एक और इंपॉर्टेंट कह लो आप internship बना जो Pharma ग्रेजुएट्स के लिए बनने वाला है, तो यहाँ पर आप कंप्लीट डिटेल चेकआउट कर सकते हो। देखो सभी लिंक में प्रोसेस सिमिलर ही बनने वाला है। आप लोगों को अपना रिज्यूमे अपलोड करना है, बेसिक डिटेल्स को एंटर करना है, उसके बाद यही सामने से आप लोग अप्रोच करने वाले हैं। जहां पर आप लोगों को internships के लिए बोला जा सकता है, कुछ जॉब्स भी रह सकते हैं, कुछ ट्रेनिंग्स भी रह सकती है, समझ रहे हो। According to your resume, according to your experience, आपके पास किस तरीके के स्किल्स हैं, ये सारी की सारी चीजें वेरी हो सकती है। अगर आपके पास इनफ स्किल्स नहीं है तो ये सामने से आपको ऑफर देंगे कि नहीं एक आध दो ट्रेनिंग आप लोग कर लीजिए, हम वो ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे, जिसके लिए आप लोगों को थोड़ा बहुत फीस भी देना पड़ सकता है। तो वो चीज़ें आप लोग कर सकते हैं, फीस दीजिए, फिर internship के लिए जाइए, ट्रेनिंग के लिए जाइए, वहां से आप लोग फिर अपना एक्सपीरियंस ग्रो करके बाद में आप internship जॉब्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्लियर हो गया क्या चीज़ें बनने वाली है। और कहीं से भी, मैं रिपीट करूंगा, कहीं से भी अगर आपको मेल रिसीव होता है जहां पर बताया जाता है कि आप लोगों को इस internship के लिए इतना पैसा पे करना है, वो पैसा आपको पे करना नहीं है, उन चीज़ों को आप लोगों को वहीं पर छोड़ देना है, रिप्लाई वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है। गॉट the point क्या चीज़ें बनने वाली है। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो पहले इंटरव्यू बेस पे होता है, उसके बाद कुछ रिटर्न एग्जाम या फिर आप कह लो कभी कभी कह लो आप कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चंस के भी चीज़ें सीरीज रह सकती हैं। तो वो टोटली डिपेंड करता है जो आप लोगों को मेल वाया समझा दिया जाएगा कि एग्जैक्टली आप लोगों को सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके पे किया जाएगा। अब ये जो इंपॉर्टेंट कह लो internship बनी है जो Pharma ग्रेजुएट्स के लिए बनने वाली, जो एक साल से लेकर के कम से कम नौ महीने के करीब में बनने वाली है, जहां पर आप देख सकते हो कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो क्या है, एम बी बी एस अगर आपके पास है, बी Pharma है, बायोटेक्नोलॉजी डोमेन के अंदर आप, अगर आपके पास डिग्रीज है, बायोकेमिस्ट्री, फिजियोलॉजी, अगर आपके पास ये चीज़ें हैं तो यहाँ पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर सैलरी थोड़ी ज़्यादा हाई रखी गई है, तो इसके हिसाब से आप लोग समझ सकते हैं कि स्किल्स भी उतने ज़्यादा रिक्वायरमेंट बनने वाली है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट कल आप internship बने जो क्लिनिकल रिसर्च की बनने वाली है, ये पूरी की पूरी लाइफ साइंस डोमेन के स्टूडेंट्स के लिए बन सकती है। यहाँ पर भी आप सारी की सारी चीज़ें चेक कर सकते हो, क्वालिफिकेशन के बारे में सारी की सारी चीज़ें बता दी गई है। तो ऐसे ना ओपनली चीज़ें अवेलेबल की गई कि अच्छा आपको ये क्वालिफिकेशंस लगने वाले हैं, ये ड्यूरेशन बनने वाले हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें मेंशन कर दी जाती है। सेम चीज़ lies for all the twelve link, सभी के सभी बारह लिंक में आपको सिमिलर प्रोसेस ही मिलने वाला है। Just check out the link, क्या क्या क्वालिफिकेशंस की डिमांड की गई है, क्वालिफिकेशंस अगर आप फुलफिल कर पाते हो तो you are good to go, apply कर लीजिए, आपके लिए चीज़ें और ज़्यादा फायदे में बनने वाली है। स्किल्स भी बता दिए जाएंगे कौन कौन से तरीके के स्किल्स रिक्वायर्ड है। अब जैसे यहाँ पर एम एस एक्सेल का स्किल्स रिक्वायर्ड है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जहां से आप लोग एम एस एक्सेल भी सीख सकते हो, वो भी विद वेरीफाइड सर्टिफिकेट।
समझे? तो टोटल बारह लिंक के अंदर आप लोगों को सिमिलर सिमिलर प्रोसेस बनने वाला है। बहुत सारे में आप लोगों को स्टाइपेंड मिलने वाली, बहुत सारे में आप लोगों को internship के बाद में जॉब्स की भी फैसिलिटीज प्रोवाइड कर दी जाएगी। What the point, क्या चीजें बनने वाली है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को बहुत सारी चीजें प्रोवाइड कर दी जाएगी, जिन चीजों को अगर आप चेक करोगे तो आपके लिए चीजें और ज्यादा फायदे में बनने वाली है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।